नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pathfinder study point में और मैं Diwakar Gupta आपका स्वागत करता हूं। चैनल पे लगातार वीडियोस अपलोड हो रहे हैं। सामान्य विज्ञान, जीव विज्ञान, सामान्य हिंदी का पूरा पैकेज, Current affairs और जो भी इम्पोर्टेंट है आने वाली परीक्षाओं के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं लगातार सभी एग्ज़ाम्स के वीडियो, एग्ज़ाम से related topic wise video upload कर रहा हूं। अगर आपको वो पसंद आ रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए चैनल को और अपने दोस्तों के बीच शेयर करिए, जिससे अधिक से अधिक लोगों को Study मटेरियल मिल सके और उनको भी लाभ हो सके। तो दोस्तों, आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। हम देखते हैं वर्तमान विश्व में सबसे बड़ा जल विद्युत उत्पादक देश कौन सा है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि सबसे बड़ा जल उत्पादक देश जो है वो है चीन। चीन में सबसे बड़े बड़े जो है डैम बनाए गए हैं। एक वर्ल्ड फेमस डैम आपने नाम सुना होगा, इसको थ्री गार्जेस डैम कहते हैं, जो किस नदी पर बना है? रिवर यांग यांगटिज नदी पर बना है। ये क्वेश्चन आता रहता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थ्री गार्जेस डैम के बारे में पूछा जाता है किस देश में है? चीन में है। और ये सबसे बड़ा वर्ल्ड हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट या इसको कह सकते हैं हम जो है। और इसकी कैपेसिटी जो है वो है बीस हज़ार तीन सौ मेगावाट और ये दुनिया का सबसे बड़ा पावर प्लांट है। और इसका एनुअल प्रोडक्शन जो है चाइना का वो लगभग तीन तीन हज़ार चार सौ पचास बिलियन किलोवाट है, या कह सकते हैं कि पूरे वर्ल्ड के हाइड्रो पावर में लगभग बाईस परसेंट का ये प्रोडक्शन का योगदान करता है। फिर।
अब और देशों की अगर हम बात करें कि उनकी क्या पोजीशन है, तो ये मैंने ऊपर सीक्वेंस ले रखा है। चाइना तो नंबर वन पे है ही है। सेकंड नंबर पे जल विद्युत उत्पादक या हाइड्रो हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोड्यूसर में ब्राज़ील आता है, थर्ड में यूएसए, कनाडा और रशिया। <clears throat> तो ये क्रम है, ये ज्योग्राफी में अक्सर, ये अगर साइंस में तो नहीं पूछा जाएगा क्रम, लेकिन ये ज्योग्राफी के सेगमेंट में आता है, इसलिए आपको ये याद रखना बहुत ज़रूरी है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हमको ये भी पता होना चाहिए कि भारत की क्या पोजीशन है। तो भारत जो है इन सभी के बाद यानी छठे नंबर पर आता है विश्व में जल विद्युत उत्पादन की दृष्टि से। ये यहाँ देखिए इसका 4.4 परसेंट जो है टोटल वर्ल्ड में इसका योगदान है। अगर चाइना की बात करें तो उसका 27.9 है, ये जो 2015 का डाटा है उसके अनुसार। ब्राज़ील का 8.6 है, यूएसए का 7.5 है, कनाडा का 7.4 है और रशियन फेडरेशन जो है वो 4.5 और इंडिया।
का 4.4, यानी ये सिक्स प्लेस पे आता है। ये आपको नोट कर लेना चाहिए पॉइंट जो है, ये सीक्वेंस भी आपको <clears throat> लिख लेना चाहिए, जिससे कभी अगर इंडिया की ही केवल पोजीशन पूछ दे तो आपको पता होना चाहिए कि छठी पोजीशन है। और दुनिया का सबसे बड़ा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट जो कहाँ पर है, जिसका नाम है थ्री गॉर्जेस डैम, ये चाइना में है और रिवर यांगटिज्म, यांगटिजी रिवर के ऊपर बना हुआ है और इसकी क्षमता 20,300 मेगावाट है। तो ये पूरी स्लाइड से आपका ये समरी है जो आपको याद रखनी है। और अगर आपने पेन कॉपी नहीं लिया है हाथ में तो आप ले लें कि आज का जो सेशन है इसमें डाटाज बहुत आने वाले हैं, तो और वो डाटा बहुत इंपॉर्टेंट है और वो आपको लिख लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। फिर <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं कि नवीनीकरणीय ऊर्जा के कुल उत्पादन में वैश्विक स्तर पर किस नवीनीकरणीय ऊर्जा स्रोत की सर्वाधिक हिस्सेदारी है। तो सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि नवीनीकरणीय या रिन्यूएबल एनर्जी क्या होती है। एनर्जी दो तरह की होती है, एक तो ऐसी एनर्जी होती है जिसके प्रोडक्शन करने से जिससे जो उसका रॉ मटेरियल है वो ख़त्म हो जाता है। लेकिन दूसरे तरह की एनर्जी जिसको हम नवीनीकरणीय कहते हैं या रिन्यूएबल कहते हैं, वो एनर्जी ऐसी एनर्जी होती है जिसमें नेचुरल सोर्स से बनाया जाता है और वो सोर्स को जो है कोई क्षति नहीं होती है ज़्यादा। जैसे पानी हुआ, हवा हुई, सूर्य का प्रकाश हुआ, थर्मल जियो थर्मल पावर हुई, तो इन सबको अगर हम देखा जाए तो ये नवीनीकरणीय ऊर्जा के उसमें आते हैं। तो यहाँ पर पूछा गया कि सबसे अधिक किस स्रोत की हिस्सेदारी है, तो इसमें जो है वो पवन ऊर्जा की है सबसे ज़्यादा, जो जितनी ऊर्जा यहाँ पर दी है। अब इसको हम स्टैटिक्स का समझते हैं कि अगर मान लीजिए सौ परसेंट जो है पूरी एनर्जी है तो उसमें से जो।
पचहत्तर परसेंट हिस्सा है वो पचहत्तर दशमलव पाँच परसेंट है, वो क्या है? वो नॉन रिन्यूएबल है या अनवीनीकरणीय ऊर्जा है। ये पचहत्तर पॉइंट पाँच परसेंट जो है अनवीनीकरणीय ऊर्जा है और बचा हुआ चौबीस दशमलव पाँच परसेंट जो है ये रिन्यूएबल रिन्यूएबल एनर्जी है, एनर्जी सोर्स है। अब <clears throat> चौबीस पॉइंट पाँच जो बचा हुआ रिन्यूएबल है जिसकी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि नवीनीकरणीय ऊर्जा की, तो इसमें से सबसे पहले हम देखेंगे कि इसका जो सोलह पॉइंट छः परसेंट होता है वो हाइड्रो पावर होता है, यानी सबसे बड़ा भाग जो है हाइड्रो पावर का होता है। यानी अगर हम एक नंबर की बात करेंगे तो जल विद्युत या जल संसाधन जल स्रोत से जो से जो विद्युत का उत्पादन किया जाता है, ये पहला हो गया। लेकिन ऑप्शन में आप देखिए जल विद्युत का कहीं बात नहीं कही गई है। फिर दूसरे नंबर पे क्या आएगा? विंड पावर या वायु, वायु ऊर्जा, वायु ऊर्जा इसका और जल स्रोत कितना है? चार, ये आप लिख सकते हैं चार चार प्रतिशत है वायु ऊर्जा और जल ऊर्जा कितनी है? सोलह पॉइंट छः प्रतिशत। फिर इसी तरह से उसके बाद बायो पावर हुई, सोलर पीवी, पीवी का मतलब आप समझ रहे होंगे फोटोवोल्टिक, सोलर जैसे कहते हैं ना फोटोवोल्टिक सेल जो छत पर जो है सौर ऊर्जा के लिए हमारे यहाँ पैनल लगाए जाते हैं, तो वो पीवी उस, उसको नाम देते हैं सोलर।
पीवी, तो सोलर फोटोवोल्टिक सेल या सोलर फोटोवोल्टिक ऊर्जा से होती है। उसके अलावा ओशन और जियोथर्मल से भी एनर्जी प्राप्त की जाती है, वो दशमलव चार परसेंट होता है। <clears throat> तो अगर आपको टॉप थ्री सोर्स पूछे जाएं कि नॉन रिन्यूएबल एनर्जी में, तो सबसे पहला हो गया हाइड्रो पावर, दूसरा हो गया विंड पावर और तीसरा हो गया बायो पावर। फिर और हम इसमें और इलेबरेटेड देखते हैं कि रिन्यूएबल पावर कैपेसिटीज़ जो है, मतलब किस देश में कितनी क्षमताएं हैं जो है नवीनीकरणीय ऊर्जा के उत्पादन की। और ये 2016 का जो है जो नवीनतम उपलब्ध डाटा है वो है। तो इसके अनुसार जो है पहले तो अगर हम विश्व के बड़े बड़े समूहों की बात कर लें तो पूरे विश्व में लगभग 921 गीगाबाइट, गीगावाट्स, सॉरी जी डब्ल्यू से इसको डिनोट करेंगे, गीगावाट जो है एनर्जी का उत्पादन रिन्यूएबल सोर्सेज से होता है। वहीं पर अगर ब्रिक्स देशों की बात करेंगे उसमें 333 है, और अगर यूरोपियन यूनियन या इसको हम ईयू कहते हैं इसमें 28 कंट्रीज़ के का डाटा इसमें शामिल है, तो ये 300 है। तो ये तो हो गई वैश्विक स्तर पर एक मोटा मोटा अनुमान। लेकिन अगर हम आप कहीं क्वेश्चन ये आता है कि रिन्यूएबल एनर्जी में किन देशों का क्या क्रम है उत्पादन में, तो सबसे टॉप पे चाइना है, दूसरे नंबर पे यूएसए है, तीसरे नंबर पे जर्मनी है, चौथे नंबर पे जापान, पांचवें पे इंडिया और छठे पे इटली। इसको हम इधर चाइना नंबर वन पे है नवीनीकरणीय ऊर्जा के उत्पादन में, दूसरे पे यूएसए आता है, तीसरे पे जर्मनी है, चौथे पे जापान है और पांचवें पे इंडिया है। इंडिया पे आपको खासकर फोकस करना है, इंडिया का रैंक ज़रूर याद रखनी है, पहली, दूसरी और इंडिया की रैंक ये ज़रूरी है। फिर छठे पे इटली है। तो इस तरह से ये बात हुई कि टोटल रिन्यूएबल एनर्जी जो वर्ल्ड।
में प्रोड्यूस होती है, उसमें किस देश का कितना उत्पादन का जो है कंट्रीब्यूशन है। अब हम आगे देखते हैं। अब हम यहाँ पर केवल ये डाटा देखेंगे कि सोलर पीवी यानी सौर ऊर्जा से जो सौर ऊर्जा से जो बिजली का उत्पादन हो रहा है, विद्युत का उत्पादन हो रहा है, ये 2006 से 2016 तक का ट्रेंड दिया हुआ है। तो इसमें बस हमको ये याद रखना है कि ये 303 गीगाबाइट पूरे वर्ल्ड में, गीगावाट सॉरी 303 गीगावाट जो है सोलर इलेक्ट्रिसिटी का उत्पादन किया जाता है। अब ये इनका किस कंट्री का क्या शेयर है इसके बारे में भी आगे देखेंगे। तो पहले हम देखते हैं हाइड्रो पावर यानी जल विद्युत।
जल विद्युत उत्पादन में किस देश का क्या कंट्रीब्यूशन है। तो अगेन चाइना नंबर वन पे है। ये पहले मैं स्लाइड दिखा चुका हूँ, यहाँ पर थोड़ा आपको अलग से दिखाने के लिए। दूसरे नंबर पे यूनाइटेड स्टेट, तीसरे पे कनाडा, ब्राज़ील, इंडिया पांचवा। आपको भारत का ज़रूर याद रखना है कि भारत पांचवें स्थान पर है। और फिर रशियन फेडरेशन, भारत और रशियन फेडरेशन लगभग बराबर हैं, ये 2016 का डाटा उसके हिसाब से। और जो इन इनके अलावा बाकी दुनिया में 40 परसेंट ही उत्पादन होता है। मतलब कुल मिला के ये छः कंट्रीज़ जो हैं ये पूरे वर्ल्ड का 60 परसेंट जो है लगभग उत्पादन करती हैं मिलकर जल विद्युत। फिर अब पवन ऊर्जा की बात करें कि पवन ऊर्जा में कितना योगदान है। जो टोटल नवीनीकरणीय ऊर्जा या रिन्यूएबल एनर्जी का उत्पादन होता है विश्व में, उसमें से पवन ऊर्जा का कितना योगदान है। तो अगर परसेंटेज की बात करें तो बावन दशमलव दो परसेंट जो है इसका योगदान है। और अगर पूरे वर्ल्ड में कितना उत्पादन होता है, यानी अगर सोलह में पूछा जाए तो चार सौ सत्तासी गीगावाट का उत्पादन हुआ था। फिर विंड पावर कैपेसिटी, ये भी क्रम पूछा गया था अभी जल्दी किसी पेपर में, मुझे याद आ रहा है कि सबसे ज़्यादा कहाँ पर होता है, तो चाइना में सबसे ज़्यादा है, आप देख सकते हैं चीन है नंबर वन पर, दूसरे नंबर पे यूएसए है, तीसरे पे जर्मनी है।
चौथे पे इंडिया, यानी वायु द्वारा जो है विद्युत का उत्पादन करने में इंडिया चौथे नंबर पे, ये यहाँ पर इम्पोर्टेंट बात है। चीन तो सभी में फर्स्ट है, ये आपको याद ही हो गया होगा, और इंडिया की पोजीशन यहाँ पर फोर्थ है। तो अब नेक्स्ट डाटा देखते हैं कि जियोथर्मल, जो मतलब जियोथर्मल से आप क्या समझते हैं। जियोथर्मल का अर्थ होता है जो सौर विकिरण हमारे पृथ्वी पर गिरता है, पृथ्वी पर आपतित होता है, वो जो है उसका एक बड़ा भाग जो है पृथ्वी द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है। तो इस और इसके अलावा रेगिस्तान है और समुद्र हैं, तो इन सभी में इस और रेगिस्तान में तो इतना ज़्यादा उसका अवशोषण होता है कि उसकी रेत बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है। तो इस जो ज़मीन की सतह की गर्मी है, इसमें भी कुछ प्लांट और टेक्नोलॉजीज लगाकर इनसे भी इस ऊर्जा को भी विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट किया जाता है, इनसे विद्युत ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है, उसी को जियोथर्मल पावर जो है कहते हैं। तो अगर इसमें बात करें तो सबसे नंबर वन पे इंडोनेशिया है, जिसको छियालीस परसेंट जो है जियोथर्मल पावर वर्ल्ड का जो है ये प्रोडक्शन करता है। दूसरे नंबर पे टर्की है, तीसरे नंबर पे केनिया, फिर मैक्सिको, फिर जापान। जापान का योगदान दशमलव जीरो एक परसेंट है। बाकी देखिए सबसे ज़्यादा छियालीस परसेंट इंडोनेशिया का, सेकेंड नंबर पे तुर्की, तीसरे नंबर पे केनिया। तो दोस्तों आज के वीडियो में आपको अगर कंटेंट अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करिए। जिन व्यूवर्स ने हमारे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे अनुरोध है कि सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि Pathfinder study point पर इसी तरह हर सब्जेक्ट का, हर टॉपिक का वीडियो लगातार आपके सामने लाया जा रहा है, जो आपकी Study में, आपकी एग्ज़ाम में, प्रिपरेशन में आपकी बहुत हेल्प करेगा। तो हमसे जुड़िए और हमारे वीडियोस को शेयर भी करिए अपने दोस्तों के बीच, जिससे और लोग भी जुड़ सकें। और हमारे Facebook Page का लिंक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, और साथ ही सभी जितने भी playlist हैं, अभी तक के सौ से ऊपर जो वीडियोस हैं उनका पूरा playlist description box में दिया हुआ है, उसको ज़रूर देख लीजिए। जो भी आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड चीज़ें हैं, टॉपिक्स हैं, उनको आप उससे पढ़ लीजिए। और कोई भी क्वेरी हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट में पूछिए, मैं पूरी प्रयास करूंगा, पूरा प्रयास करूंगा कि आपको उसका उत्तर जल्द से जल्द दे दूँ। तो धन्यवाद, नमस्कार।